नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, जैसा कि वादा किया था, सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी बिल्कुल क्लियर स्ट्रैटेजी थी और क्लियर पैसा बना है। तो आप देख सकते हैं नौ बज के तेरह मिनट पे बता दिया था डाउन ट्रेंड आएगा सत्रह मिनट में, और सत्रह मिनट में आप प्रॉफिट आ चुके थे, प्रॉफिट लेके आप ऐप को बंद कर सकते थे। तो कल अगर प्रिडिक्शन, ये टाइम प्रिडिक्शन किसी भी यूट्यूब चैनल या फिर इन्फ्लुएंसर के थ्रू आपको नहीं मिलेगा, ये सिर्फ मिलता है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसमें आपको फ्री ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और टैक्सेशन की तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है जिससे फायदा होगा एक पर्टिकुलर सेक्टर को। और अगर आप देखेंगे ऐसा एग्जीक्यूशन अगर हो जाता है तो इससे अच्छी बात नहीं हो सकती। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा सोर्स। सोर्स अगर आप देखेंगे तो रॉयटर्स से देखिएगा अपडेट आ रही है, और आपको पता है हर पंद्रह दिनों में, दो फरवरी को हुआ था, हर पंद्रह दिन में क्या होता है, एक रिवीजन होता है विंडफॉल TAX. विंडफॉल TAX कहां पे इंपैक्ट करता है, ऑयल एंड गैस सेक्टर को। और आपको पता है कि लास्ट टाइम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसमें जंप आया था। आपको मैंने वीडियो भी प्रोवाइड किया था, मैंने आपको बताया भी था कि अगले दिन बाजार क्यों गिरेगा। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मॉर्निंग में ये अपडेट आया है और आप देख सकते हैं ये बड़ा कट हुआ है, यानी कि विंडफॉल TAX में सरकार ने कट किया है, इसको कम किया है। और आपको पता है TAX का कम होना यानी कि मार्जिन का बढ़ना और ऑयल एंड गैस कंपनियों के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट है। लेकिन इंटरेस्टिंग अपडेट आ रही है निर्मला सीतारमण की तरफ से, वो भी आपको जाननी है, तो एक एक करके सब कुछ देखते रहिएगा। तो अगर आप देखेंगे क्रूड, एविएशन, टरबाइन फ्यूल सब में, यानी कि डीजल, जितने भी पर्टिकुलर देखिएगा सेक्टर हैं, इनमें आपको TAX में कमी आते हुए देखने को मिली है। तो आप देखेंगे यहाँ पे, तो आप देखते हैं, पहले तो याद रखिएगा पंद्रह दिन में रिवीजन होता है, अगला रिवीजन आपको पता है इस मंथ के एंड में होगा। और एविएशन सेक्टर को भी इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, क्योंकि आपको पता है कि एविएशन में पेट्रोल और जो एविएशन ऑयल होता है वो बहुत ज़्यादा लगता है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर आपके रेट कट किए गए यानी TAX कट किए गए हैं, ये पूरी तरीके से गवर्नमेंट के थ्रू करे गए हैं और अब ये एग्जीक्यूटेड भी हो चुके हैं। और अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट स्लैशेस विंडफॉल TAX, और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी कमी की गई है। तो विंडफॉल TAX पहले कितना था ये पता होना चाहिए, तो पचास पाँच हज़ार पचास रुपये पर टन के हिसाब से था, जिसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फोर थ्री फाइव जीरो पर टन हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी बड़ा TAX कट किया गया है और इससे इम्पैक्ट पड़ता है जितनी भी ऑयल एंड गैस की कंपनियां हैं उनके मार्जिन पे, जो कि एक बड़ी बात है। फिर अगर आप बात करेंगे तो एक एक करके मैं आपको बताना शुरू करता हूं कि इसके अलावा एटीएफ।
अगर हैज बीन देखेंगे cut rupees 1.5 per litre from 6 litre. तो अगर आप देखेंगे तो इसमें भी एविएशन सेक्टर को काफ़ी फायदा मिलता है, उनके मार्जिन एटीएफ पे बहुत जाते हैं। TAX कम होगा तो आपको पता है चीज़ें सस्ती होंगी और चीज़ें सस्ती होंगी तो उनके मार्जिन पे भी इम्पैक्ट करेगा। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे इसके अलावा डीजल में अगर आप देखेंगे 7.5 से diesel to rupees two point five litre from देखिएगा बहुत बड़ा चेंज आया है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे बहुत बड़ा चेंज आया है। और petrol continue have zero windfall tax, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे ये जो चीज़ें होती हैं, ये जो अपडेट्स होती हैं, इनसे एक सेक्टर को बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है और वो सेक्टर Nifty को सपोर्ट करने वाला एक मेजर सेक्टर है। तो ये तो बहुत अच्छी अपडेट हो गई, मैंने आपको बता दी। दूसरी बड़ी अपडेट ये आ रही है कि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी ने क्या कहा है, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है। सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यही है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि बहुत समय से लोग ये कहते हैं कि जीएसटी में सारे प्रोडक्ट आ गए हैं तो ऑयल एंड गैस क्यों नहीं आ रहा है। तो इसका एक सिग्नल दे दिया गया है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर पेट्रोल एंड गैस कभी भी आगे चल के एक साल में, दो साल में, पाँच साल में, दस साल में कभी भी जीएसटी के दायरे में आएगा तो आप ये समझ लीजिएगा कि इससे ज़्यादा अच्छी अपडेट नहीं होगी और इससे ज़्यादा देखिएगा आपको सस्ता पेट्रोल और डीजल नहीं मिलेगा अगर वो जीएसटी के दायरे में आ जाता है तो। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर ने देखिएगा यहाँ पे एक सिग्नल दिया है। तो अगर आप देखेंगे the petroleum product could soon be included under the GST. The remark came mere month after petroleum and natural gas minister Hardeep Singh Puri said that the central government was ready to bring petrol diesel under the GST. तो अगर आप देखेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट रेडी हैं तो हम जीएसटी के दायरे में ले आएंगे पेट्रोल एंड डीजल को। तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है, क्योंकि आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ। और आप देखते हैं कि पेट्रोल एंड डीजल पे सबसे ज़्यादा TAX लगता है और ये TAX कहीं कहीं पे तो 30 से 40% के बीच में है। तो अगर ये 18% के दायरे में आता है तो आपको पता है कि ये प्रोडक्ट लॉजिस्टिक सेक्टर को बूस्ट करेगा। और आपको पता है एसेंशियल कमोडिटी जो महंगाई है, कोर इन्फ्लेशन है, वो एकदम आपको देखेगा टॉलरेंस लेवल के नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा, 4% के भी नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा अगर इस पर्टिकुलर अपडेट का एग्जीक्यूशन हो गया। और जितनी भी ऑयल एंड गैस कंपनियां उनके मार्जिन इंपैक्ट होंगे और आपको पता है तो ये सबसे अच्छी बात होगी। तो ये दोनों जो रेट कट से रिलेटेड अपडेट आ रही हैं वो किसके लिए अच्छी हैं, रिलायंस इंडस्ट्री के लिए। इसीलिए 3 दिन में 5% के रिटर्न बना के दिए हैं स्टॉक ने। कितने? 5% के। और अगर आप देखेंगे तो मैंने एक वीडियो बनाया था 7 दिन पहले कि 7 दिन में भागेगा ये शेयर, और आज 7वां दिन है और ये तीन दिन में भाग चुका है पाँच परसेंट के आसपास। वीडियो नहीं देखा तो जाके देखिए। और रिलायंस अगर चलता है तो आपको पता है Nifty के लिए, बाजार के लिए तो अपने आप अच्छी अपडेट होती है। तो बहुत अच्छी अपडेट है रिलायंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, कहीं भी पैनिक देखने को नहीं मिल रहा है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.